हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। G S WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर RO_ARO का फुल प्रैक्टिस सेट करा रहे थे, जिसमें हम लोगों ने ध्येय आई ए एस के 20 प्रैक्टिस सेट पूरे करा चुके हैं, जिसमें 10 प्रैक्टिस सेट जीएस के हैं और 10 प्रैक्टिस सेट हिंदी के हैं। दोस्तों उसको फुल डिटेलिंग के साथ चारों ऑप्शन को कवर किया गया है विद मैपिंग के साथ और मिनिमम टाइम में। तो दोस्तों आप लोगों के लिए मस्ट हो जाता है वो देखना। और उसके बाद हम लोगों ने दोस्तों 5 प्रैक्टिस सेट जीएस के ऐसे अपलोड किए हैं अपने खुद के, और 6 प्रैक्टिस सेट हिंदी के अपलोड कर दिए हैं। ये सातवां प्रैक्टिस सेट है हिंदी का, फुल एक्सप्लेनेशन के साथ, पूरी डिटेलिंग के साथ जो है एक्सप्लेन किया गया है दोस्तों। तो आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है एक एक सेशन देखना। और जितने भी क्लासेस पहले कराए गए हैं, चाहे वो जीएस के हों, चाहे वो जो हम सुबह पॉलिटी की एक क्लास ले रहे हैं, उसमें भी जो भी हम वन लाइनर या एमसीक्यूज लगवा रहे हैं दोस्तों, वो आप लोगों के एग्जाम के लिए, अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही आवश्यक है, बहुत मस्ट है देखना, क्योंकि उसमें भी बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन करके बताई गई हैं। क्योंकि दोस्तों एग्जाम नज़दीक आ रहा है तो हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगाने जरूरी होते हैं। वो सारे क्वेश्चंस आपको उसी प्लेलिस्ट में बहुत आराम से मिल जाएंगे, चाहे वो आप RO_ARO का दे रहे हैं या POLICE CONSTABLE का दे रहे हैं, उसकी हमने अपने चैनल पे उसकी अलग-अलग प्लेलिस्ट बना दी है, आप उस पर जा करके देख सकते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग अपने सेशन को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रफुल्ल का विलोम क्या होता है? तो दोस्तों प्रफुल्ल का विलोम होता है म्लान, ठीक है। प्रफुल्ल का मतलब खुशी होती है और म्लान का मतलब क्या होता है? दुख होता है। दुख एक अलग शब्द है, लेकिन प्रफुल्ल के लिए जो शब्द आएगा वो म्लान आएगा। दुख का विलोम सुख होता है और विषाद का हर्ष होता है। कोप का कहते हैं ना हम लोग, कोप भाजन के शिकार हो गए, मतलब गुस्से के शिकार हो गए, तो कोप का क्या होता है? कृपा होता है कोप का, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है, परुष शब्द का विलोम क्या है? परुष का मतलब होता है हार्श, कठोर होता है, ठीक है। तो परुष शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? कोमल हो जाएगा, ठीक है, यहां पर। और सरल का कठिन होता है या सरल का जटिल कह सकते हैं। परकीय का मतलब स्वकीय होता है, परकीय का विलोम क्या हो जाएगा? स्वकीय। पर का विलोम स्व होता है और कीय का की हो जाएगा, तो परकीय का स्वकीय हो जाएगा। परार्थ का स्वार्थ हो जाएगा, ठीक है, परार्थ का स्वार्थ हो जाता है। तीसरा है पाश्चात्य शब्द का विलोम बताना है, तो पाश्चात्य का विलोम होता है पौरस्त्य होता है, ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट है। परोक्ष का मतलब पर अक्ष, अक्ष के पीछे, मतलब आंख के पीछे परोक्ष है, तो परोक्ष का क्या हो जाता है? प्रत्यक्ष हो जाता है। और पारदर्शी का अपारदर्शी हो जाएगा और परिष्कृत का अपरिष्कृत हो जाता है, ठीक। चौथा है प्राचीन शब्द का विलोम क्या होता है? तो प्राचीन शब्द का विलोम अर्वाचीन होता है, ठीक है। वर्तमान का भूत हो जाएगा। समीचीन का अर्थ होता है उचित और समीचीन का विपरीत क्या हो जाता है? अनुचित हो जाएगा, ठीक है। कृत्रिम का प्राकृतिक हो जाता है, ठीक, कृत्रिम का नैसर्गिक हो जाएगा, ठीक है, या प्राकृतिक दोनों कह सकते हैं। पांचवा है निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी बताना है, तो दोस्तों ज्योत्सना होता है, ये सबसे शुद्ध लिखा हुआ है और ऐसे ही लिखा जाता है, ये क्वेश्चन पूछता ही पूछता है एग्जाम में। सिक्स्थ है निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है, तो इसमें सबसे शुद्ध उपर्युक्त डी ऑप्शन लिखा हुआ है, ठीक।
सातवां है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य बताना है। भारत में चंद्रयान दो लॉन्च किए हैं, गलत है। भारत ने चंद्रयान दो लॉन्च की है, गलत है। भारत ने चंद्रयान दो लॉन्च किए हैं, ये भी गलत है। और भारत ने चंद्रयान दो लॉन्च किया है, यही स्टेटमेंट सही है। हम लोग न्यूज़पेपर या न्यूज़ में भी ये सब चीजें सुनते रहते हैं, ठीक है। एट्थ है, निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन करना है। तो पहला सेंटेंस है, पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में समानता होती है लेकिन प्रत्येक शब्द की अपनी विशेषता होती है। दूसरा सेंटेंस है, पर्यायवाची शब्द के अर्थ में समानता होती है लेकिन प्रत्येक शब्दों की अपनी विशेषता होती है। दोस्तों यहां पर बहुत ध्यान देना है, प्रत्येक शब्द आता है तो प्रत्येक के बाद शब्दों का नहीं आता, क्योंकि प्रत्येक हर एक को इंडिकेट करता है, और जब हर एक को इंडिकेट करता है तो एक को इंडिकेट कर रहा है तो उसके बाद वाला शब्द सिंगुलर में आता है, ठीक है। तो लेकिन प्रत्येक शब्द ये लिखा है ना, ये वाला सेंटेंस सही हो जाएगा, तो ए ऑप्शन इसका सही होगा, ठीक है। पर्यायवाची सी देख लेते हैं, पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में समानता होती है लेकिन प्रत्येक शब्दों, यहां भी गलत लिखा है। पर्याय चौथा है, पर्यायवाची पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में समानता होती है लेकिन प्रत्येक शब्द का अपना विशेषता होता है। ये कौन सा शब्द हो गया भाई, गलत हो गया टोटली, ठीक है। नाइन्थ है, जिसके समान दूसरा ना हो, तो जिसके समान दूसरा ना हो आप नहीं, अद्वितीय होता है, ठीक है, आप तो हैं ही, ठीक। तो अलौकिक का मतलब क्या होता है, इस लोक से परे, अलौकिक हो जाता है। स्वर्गिक अप्रतिभा, ठीक है, जिसके पास प्रतिभा ना हो, अप्रतिभा हो गया, ठीक है। दसवां है, जिसकी गिनती ना की जा सके, अगणित हो जाता है वो, ठीक है, जिसकी गिनती नहीं की जा सकती अगणित। अगम्य का मतलब होता है दुर्गम हो जाता है, अगम्य का मतलब दुर्गम, जहां जाना कठिन होता है, ठीक, ये हो गया। ग्यारहवां क्वेश्चन होता है, जिस पर उपकार किया गया हो, जिस पर उपकार किया गया हो वो होता है उपकृत होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस उपकार को मानने वाला कृतज्ञ होता है और इस उपकार को ना मानने वाला कृतज्ञ होता है, ठीक है। और जिस कृतार्थ का मतलब क्या होता है, जिसका कार्य सिद्ध हो गया हो, मतलब अगर हम कोई कार्य करते हैं और हमारा कार्य सिद्ध हो जाता है तो कहते हैं कृतार्थ, ठीक है, तो ये हो जाता है। बारहवां है, जिसका शत्रु जन्मा ही ना हो तो अजात शत्रु हो जाता है, ठीक है। और आद्योपांत का मतलब क्या होता है, आदि से लेकर अंत तक, आदि से अंत तक होता है आद्योपांत। अजय का मतलब जिसको जीता ना जा सके, और आक्रांत का मतलब क्या होता है, जिस पर हमला किया गया हो, ठीक है, वो हो जाता है आक्रांत। तेरहवां है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म तद्भव तत्सम की दृष्टि से सुमेलित नहीं है। बहुत ढंग से पढ़ना है, पूरा क्वेश्चन पढ़ना है, ठीक है। ओझा उपाध्याय, ओझा तद्भव है, उपाध्याय तत्सम है, सही लिखा हुआ है। केला कदली, ये भी तद्भव तत्सम लिखा हुआ है। आप आत्मा, ये भी तद्भव तत्सम लिखा हुआ है। कपास करपाट नहीं लिखा हुआ है दोस्तों, ठीक है। कपास का होता है करपास होता है कपास का, ठीक है। और ये जो करपट होता है ना, ये कपड़ा का होता है तत्सम, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है, ठीक। चौदहवां क्वेश्चन है, तद्भव और तत्सम की दृष्टि से कौन सा मेल गलत बताना है। लौंग लवंग ये सही है तत्सम, तद, ये तद्भव लिखा हुआ है, ये तत्सम लिखा हुआ है, ठीक है। लोयन लोचन ये भी सही लिखा हुआ है। आयसु का आदेश होता है, ये भी सही लिखा हुआ है। आंत का अंतर नहीं होता है, आंत का दोस्तों आंत्र होता है, ठीक है, ये हो जाता है, ठीक। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है, ठीक।
पंद्रहवां है, निम्नलिखित में कौन तत्सम शब्दों की जोड़ी नहीं है, जोड़ी मिलाना है दोस्तों, ठीक है। कर्म और विद्या, ये तत्सम दोनों तत्सम लिखे हुए हैं, कर्म विद्या दोनों तत्सम लिखे हुए हैं, मत्स्य मृग दोनों तत्सम लिखे हुए हैं, भट्टी भ्राष्ट्रिका ये भी तत्सम लिखा हुआ है दोनों, दधि भात ये नहीं लिखा हुआ है, ये गलत हो गया। दधि का जो तत्सम लिखा जाएगा मतलब ये भात लिखा है, भात तद्भव लिखा हुआ है, और भात का तत्सम क्या होता है, भात का तत्सम भक्त होता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना है, ठीक। तो दधि का भक्त हो जाएगा, ठीक है, दोनों तत्सम हो जाएगा जोड़ा, ठीक है। सिक्सटीन्थ है, सुष्ठि का तद्भव क्या होता है, सुष्ठि शब्द का तद्भव सोंठ होता है, सोंठ हम लोग देखते हैं ना खाया जाता है, तो सुष्ठि का सोंठ होता है। सत्रहवां है, वह धीरे धीरे दौड़ रहा है, धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, तो धीरे धीरे दौड़ रहा है में एक रेखांकित शब्द क्या है, धीरे धीरे क्या कर रहा है, दौड़ रहा है, दौड़ क्या है, दौड़ क्रिया है, तो क्रिया की विशेषता क्या बता रहा है, दौड़ धीरे धीरे, तो क्रिया की विशेषता जो बताता है वो क्रिया विशेषण होता है, ठीक। अठारहवां क्वेश्चन देखना है, निम्न में से क्रिया विशेषण अव्यय बताना है। कुत्ता भौंक रहा है, भौंक रहा है लेकिन कैसे भौंक रहा है ये नहीं बताया है। श्याम खाना खा रहा है, खा रहा है कैसे खा रहा है ये नहीं बताया है। रमा रात भर जागती है, जागती कैसे ये नहीं बताया है। अधिक मत खाओ, खाओ मतलब कैसे खाओ, अधिक, तो अधिक बता रहा है इसकी विशेषता, ठीक है। तो यहीं पर हो जाएगा क्रिया विशेषण, यहीं पर है, ठीक है। उन्नीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण बहुत इंपॉर्टेंट है। विशेषण विशेष से दस क्वेश्चन पूछते हैं और पिछले सेशंस में भी बहुत अच्छे से समझाया है। जब भी विशेषण विशेष से पूछे तो विशेषण क्या होता है, जो विशेषता बताता है किसकी, संज्ञा या सर्वनाम की, मतलब विशेष की विशेषता बताता है। अच्छा, कोई अगर किसी की विशेषता बता रहा है तो वो अकेले तो आएगा नहीं, अच्छा अच्छा बुरा अकेले तो आता नहीं, अच्छा आएगा तो अच्छे के साथ कोई ना कोई शब्द जुड़ेगा, अच्छा व्यक्ति, बुरा व्यक्ति, है कि नहीं, ये सब जुड़ा, सुंदर लड़की, है कि नहीं, तो कुछ ना कुछ शब्द जरूर जुड़ेगा। लेकिन जब कोई विशेष आएगा, संज्ञा आएगा, सर्वनाम आएगा, तो वो अपने साथ सेंटेंस की शुरुआत कर देगा। राम अच्छा लड़का है, राम जा रहा है, कारक चिन्ह, राम ने रावण को, कारक चिन्ह आ जाएगा उसके आगे, उसके आगे अकर्म से शुरुआत हो जाएगी, ठीक है। लेकिन विशेष के बाद कभी विशेष नहीं आएगा और विशेष विशेषण के बाद हमेशा विशेष आएगा दोस्तों, ये ध्यान देना है, ठीक है। तो हमें हम हमेशा उसके बाद कोई ना कोई सेंटेंस जोड़ करके करेंगे तो नौ से दस में से नौ से ज्यादा क्वेश्चन हम लोगों के सही होंगे, ठीक है। तो दिव्य, दिव्य के आगे हम सेंटेंस जोड़ देते हैं, दिव्य लोक शब्द जोड़ दिए, लोक कैसा है, दिव्य है, तो दिव्य विशेषण है, पहले विशेषण हो गया इसमें। पिता पिता के आगे क्या है? पिता आदरणीय है, पिता बुजुर्ग हैं, पिता वृद्ध हो गए हैं, तो ये शब्द है पिता सम्माननीय है, तो पिता के साथ सेंटेंस की शुरुआत हो रही है, ठीक है। पाप नहीं करना चाहिए, तो देखिए इससे सेंटेंस की शुरुआत हो रही है। प्रमाण, ठीक नहीं, प्रमाण की आवश्यकता है यहाँ पर, ठीक है, प्रमाण की आवश्यकता है, तो यहाँ पर प्रमाण से सेंटेंस की शुरुआत हो रही है। मतलब ये सेंटेंस की शुरुआत इन तीनों से हो रही है, तो ये तीनों विशेष हो गए। और दिव्य के आगे खुद विशेष्य की मांग कर रहा है दिव्य कि मुझे विशेष्य चाहिए, मुझे लोक चाहिए, ठीक है। दिव्य कह रहा है कि मुझे लोक चाहिए, तो दिव्य लोक मिलकर के एक हो रहा है, और लोक कैसा है? दिव्य है, ठीक है। तो यहां पर दिव्य क्या हो जाएगा? विशेषण हो जाएगा। बीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? इसमें भी वही करेंगे, हार्दिक बधाई। बधाई कैसी दी जा रही? हार्दिक बधाई दी जा रही है। मतलब हार्दिक कह रहा, हार्दिक शब्द अकेले नहीं आ सकता। हार्दिक मतलब क्या? कुछ नहीं, हार्दिक पांड्या ना जोड़ दीजिएगा, पता चला संज्ञा विषय, संज्ञा मार के चल दिए, ठीक। हार्दिक बधाई, तो बधाई कैसी है? हार्दिक है, तो यही विशेषण हो जाएगा। क्षेत्र बड़ा है, है कि नहीं? क्षेत्र सब में विशेष है। शंका, शंका क्या है यहां पर? शंका नहीं करनी चाहिए, शंका समाधान का कारण नहीं होता है, है कि नहीं? तो शंका से शब्द की शुरुआत, सेंटेंस की शुरुआत हो सकती है। हवा बह रही है, हवा जा रही है, तो ये तीनों क्या हो जाएंगे? तीनों से सेंटेंस की शुरुआत हो रही है, तो तीनों यहां पर क्या हो जाता है? तीनों विशेष्य हो जाता है। शंका भी विशेष्य हो जाएगा। लख शंका कुल हो गए अतुल बल शेष नयन, खिंच गए दृगों में सीता के राममय नयन। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की ये पंक्तियां हैं, कहां से? राम की शक्ति पूजा से, ठीक है। तो इक्कीसवां है जानवी शब्द पर्यायवाची है, तो जानवी किसका पर्यायवाची है? जानवी गंगा का पर्यायवाची है, तो मंदाकिनी हो जाता है, ठीक है। कुमुदिनी यहां पर कमल का पर्यायवाची हो जाता है, और रश्मि दोस्तों किरण का पर्यायवाची हो जाता है, ठीक है, किरण, ठीक। और नलिनी भी कमल का पर्यायवाची हो जाता है, ठीक। बाईसवां है निम्नलिखित में से खिड़की का पर्यायवाची क्या है? तो खिड़की वातायन है, दरीचा है, बारी है, उपर्युक्त सभी हो जाएगा इसका, ठीक। तेईसवां है ओघ का पर्यायवाची बताना है, तो ओघ का पर्यायवाची होता है ढेर होता है, ठीक है। ढेर मतलब कहीं पर ढेर मतलब संग्रह इकट्ठा कुछ किया जाता है ना, ढेर, तो इकट्ठा की कई वस्तु होती है ढेर, तो ओघ का मतलब क्या होता है? ढेर होता है। और दर्प का मतलब क्या होता है? अहंकार होता है, घमंड होता है, ठीक है, ये हो जाएगा। चौबीसवां है अनुपम का पर्यायवाची है। अनुपम का मतलब होता है अद्वितीय होता है, ठीक है। प्रभूत का मतलब क्या होता है? उद्गम होता है। और लौकिक का मतलब सांसारिक होता है ये, ठीक है। पच्चीसवां है नष्ट का विलोम क्या होता है? तो नष्ट का विलोम होता है सर्जन दोस्तों, ठीक है। सर्जन मतलब वो नहीं मेडिकल वाला सर्जन, तो नष्ट का सर्जन मतलब सृजित करना, कोई चीज बनाना, किसी चीज को निर्माण करना, ठीक है, तो ये हो जाता है। और समग्र का अधूरा होता है विलोम, जोड़ का घटाव हो जाता है, है कि नहीं। और एकत्रित का, एकत्रित का विकीर्ण हो जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है। एकत्रित का क्या हो जाता है? विकीर्ण हो जाता है, ठीक।
छब्बीसवां है गौड़ का विलोम क्या होता है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट, गौड़ का विलोम मुख्य हो जाता है, ठीक है। सत्ताईसवां है उन्मूलन का विलोम, बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्मूलन का विलोम रोपण होता है। उन्मूलन हम लोग कहते हैं ना, हम लोग जैसे राष्ट्रीय मलेरिया उन्मूलन प्रोग्राम, राष्ट्रीय टीबी मले-, टीबी उन्मूलन प्रोग्राम, है कि नहीं, तो उन्मूलन प्रोग्राम चलाते हैं, मतलब जड़ से उखाड़ फेंकना, और रोपण का मतलब रोपित करना उसको, ठीक, ये हो गया। और इसी के साथ एक शब्द आता है उन्मीलन, है कि नहीं, उन्मीलन, उन्मीलन का विलोम क्या होता है, निमीलन होता है। क्या होता है, निमीलन हो जाता है, ठीक है, उसका ये ध्यान दीजिएगा। उन्मीलन और उन्मूलन में कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और संलयन का विलोम क्या होता है, संलयन हम लोग देखते हैं, संलयन अभिक्रिया और विखंडन अभिक्रिया, है कि नहीं, तो संलयन का विलोम क्या हो जाता है, विखंडन हो जाता है, ठीक है। और पलायन का उन्नयन हो जाएगा, ठीक। अट्ठाईसवां की अपव्यय का विलोम क्या होता है, अपव्यय का मतलब फर्जी खर्च करना, तो अपव्यय का विलोम क्या होता है, मितव्यय हो जाता है। मितव्यय का मतलब दिमाग से खर्च करना, जहां आवश्यकता है वहां खर्च करना, ठीक है। उनतीसवां है निम्नलिखित में से एक की वर्तनी अशुद्ध है, विदित शुद्ध लिखा हुआ है, वेशभूषा शुद्ध लिखा हुआ है, मनीषा शुद्ध लिखा हुआ है, शुश्रूषा गलत लिखा हुआ है, ठीक है। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। ये क्या, कैसे लिखा जाता है, ये ऐसे लिखा जाता है शुश्रूषा, ठीक है। शुश्रूषा का मतलब होता है सेवा, कर्तव्य परायणता, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट ध्यान दीजिएगा। तीसवां क्वेश्चन है सही विकल्प का चयन करना है और जो शुद्ध है वाक्य है वो बताना है। कृपया मेरे पत्र पर ध्यान देने की कृपा करें, ये गलत है। कृपया कृपया देखिए दोहराव हो रहा है, इसको इंग्लिश में कहते हैं सुपरफ्लुअस, ठीक है, तो सुपरफ्लुअस हो रहा है यहाँ पर, ये नहीं होगा। कृपया मेरे पत्र पर ध्यान दें, ये सही लिखा हुआ है, ठीक है। मेरे पत्र पर ध्यान दें कृपया, ये भी गलत हो जाएगा। कृपया करके मेरे, कृपया करके मेरे पत्र पर भी ध्यान दें, ये भी गलत हो जाएगा, ठीक है। तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इकतीसवां शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना है, छत्तीस, छत्तीस ये वाला हो जाएगा, ठीक है। ये कैसे लिखा हुआ है, ता पर आधा ता लिखा हुआ है, छत्तीस, ठीक है। बत्तीस से निम्नलिखित वाक्यों में से एक वाक्य शुद्ध है, पेड़ की पत्ता गिरी, ये कहाँ सेंटेंस सही हो जाएगा, है कि नहीं, ये तो कोई भी मार देगा गलत। पेड़ में से पत्ता गिरा, ये भी गलत हो जाएगा। पत्ता गिरा पड़ा पेड़ों से, ये भी गलत हो जाएगा। कह रहा है कि नहीं पढ़ो इसको, पढ़ के दिखा दो अच्छे से, है कि नहीं, शुद्ध प्रोनाउंसिएशन इसका कर दो तो मान जाए। पत्ता गिरा, पत्ता गिर पड़ा पेड़ों से, ठीक है। पेड़ से पत्ता गिरा, ये हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, पेड़ से पत्ता गिर ही जाता है, ठीक है, तो यही इसका सही हो जाता है। तैंतीसवां है जिसका जन्म छोटी जाति निचले वर्ण में हुआ, भैया देखो अंत्यज कहलाता है। आखिर ऐसा कुछ होता नहीं है, किसी का जन्म छोटी जाति और ऊंची जाति में नहीं होता है, सबका जन्म समान ही होता है। हम लोगों ने बना दिया व्यवस्था, इनका जन्म छोटी जाति में, इनका जन्म ऊंची जाति। जन्म के आधारित पर, जन्म के आधार पर श्रेष्ठता का जो है प्रचलन कब से शुरू हुआ, उत्तर वैदिक काल से, है कि नहीं, जहां पर हमने जन्म के आधार पर जातियों में बांटना शुरू कर दिया। दोस्तों हम लोग पिछले टेस्ट सीरीज में भी ये चीज कर चुके हैं।
तो अंत्यज कहते हैं, फिलहाल इसको पढ़ना ही पड़ेगा भाई, है कि नहीं? छोटी जाति में जिसका जन्म हुआ अंत्यज कहलाता है। और इसका इसका देखिए शुद्ध वर्तनी भी ऐसे ही लिखा जाएगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चौंतीसवां शैव शब्द के लिए सही वाक्य क्या है? जो शैव का मतलब जो शिव की उपासना करता हो, ठीक है, ये हो जाएगा। पैंतीसवां है, गोद लिया हुआ पुत्र क्या कहलाता है? तो गोद लिया हुआ पुत्र दत्तक कहलाता है, ठीक है। और जो दत्त होता है, दत्त का मतलब क्या होता है? दिया हुआ, ठीक है। और दत्त चित्त का मतलब क्या होता है? एकाग्र चित्त मन वाला, एकाग्र मन वाला क्या कहलाता है? दत्त चित्त कहलाता है। छत्तीस है, हर काम को देर से करने वाला दीर्घ सूत्री कहलाता है, ठीक है। इनको हर काम देर से करना आता है, दीर्घ सूत्री कहलाते हैं। हम लोगों के अगल बगल होते होंगे, ठीक है, हो सकता है हम ही हो दीर्घ सूत्री, हर काम देर से करने वाले दीर्घ सूत्री कहलाते हैं। थर्टी सेवन है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तत्सम बताना है। शक्कर तद्भव लिखा हुआ है, इसका तत्सम क्या होता है? शर्करा होता है। सप्तशती तत्सम शब्द है और इसका सतसई होता है इसका तद्भव, ठीक है, ये हो जाएगा। हम लोग सप्तशती देखते हैं ना, सतसई, बिहारी की रचना है, बिहारी सतसई, सात सौ दोहों का संकलन। और सप्तशती हम लोग देखते हैं गाथा सप्तशती, है कि नहीं? गाथा सप्तशती या गाथा सतसई किसके द्वारा रचित है? हाल नामक कवि के द्वारा रचित है, है कि नहीं? हाल ये सातवाहन वंश के काल में रहते हैं, तो हाल नामक कवि जिन्होंने गाथा सप्तशती नामक रचना लिखी है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। होली तद्भव है, होलिका होलिका होता है। मोती भी तद्भव है और मोती का क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मौक्तिक होता है, ठीक है, ये चीज ध्यान देना है, मौक्तिक होता है, ठीक। होली का होलिका होता है। अड़तीस है, शीश का तत्सम रूप क्या होता है? तो शीश का तत्सम रूप शीर्ष होता है दोस्तों, ठीक है, ये ध्यान देना है। उनतीस है सिंघाड़ा, इस समय खूब खाया जा रहा है सिंघाड़ा ठंडियों के मौसम में, तो सिंघाड़ा का तत्सम रूप श्रृंगाटक हो जाता है। क्या हो जाता है? श्रृंगाटक, और इसको ऐसे ही लिखा जाता है, ठीक है। सुघट्ट भी जो है तत्सम शब्द है, हम लोग कल पढ़ चुके हैं। चालीस है मिट्टी का तत्सम रूप क्या होता है? मिट्टी का मृत्तिका होता है तत्सम रूप, ठीक है। इकतालीस है, यह सिक्का खोटा सा दिखता है, इसमें खोटा सा क्या है? खोटा सा दिखता, कैसे दिखता है? खोटा सा दिखता है, तो ये गुणवाचक विशेषण हो जाएगा, ठीक है। फोर्टी सेकेंड है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ? बताना है, विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है, तो वह छात्र है, इसी में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है। अच्छा, वह लड़का छात्र है, लड़का इसमें क्या है? लड़का इसमें विशेष है, और लड़के की विशेषता क्या बता रहा? वह, वह संकेत कर रहा है, ठीक है, तो वह इसमें सार्वनामिक विशेषण हो जाता है, ठीक है। वह परिश्रमी भी है, परिश्रमी व्यक्ति है, वह परिश्रमी है, तो परिश्रमी विशेषण हो गया। वह प्रबुद्ध छात्र है, वह छात्र कैसा है? प्रबुद्ध है, ठीक है, तो प्रबुद्ध विशेषण हो जाएगा, ठीक है, ये चीज ध्यान देंगे। वह छात्र में कोई विशेषण नहीं है। फोर्टी थर्ड है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है? परिमाण का मतलब मात्रा बताती हो, परिमाण बताती हो, कम, ज्यादा, बहुत, थोड़ा, अल्प, ये सब, ठीक है। तो इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, यही हो जाएगा परिमाणवाचक विशेषण, ठीक है। यह लड़का अच्छा है, अच्छा गुणवाचक विशेषण है। मैदान हरा भरा है, गुणवाचक विशेषण है। तुम अच्छे छात्र हो, अच्छा भी गुणवाचक विशेषण है, ठीक है। चौवालीस है, दुष्ट व्यक्ति से संबंध नहीं रखना चाहिए। इस वाक्य में प्रयुक्त दुष्ट क्या है? दुष्ट क्या है? दुष्ट विशेषण। व्यक्ति कैसा है? व्यक्ति दुष्ट है, तो दुष्ट किसकी विशेषता बता रहा है? व्यक्ति की, तो दुष्ट विशेषण हो जाएगा। पैंतालीस उत्कंठा, बहुत उत्कंठा होती है मिलने की। उत्कंठा मतलब लालसा, उत्कंठा का पर्यायवाची क्या होता है? लालसा होती है बहुत, ठीक है। छब्बीस है, पंडित का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो पंडित का कोविद होता है, बुद्ध होता है, प्राज्ञ होता है, दामिनी नहीं होता, दामिनी बिजली का होता है, सौदामिनी होता है, है कि नहीं? दमके दतिया दुत दामिनी ज्यों किलके कलबाल विनोद करें, अवधेश के बालक चारि सदा तुलसी मन मंदिर में विहरे। तो तुलसीदास की रचना है ये, ठीक है। दामिनी किसकी, दामिनी का पर्यायवाची क्या हो जाता है? बिजली हो जाता है, विद्युत हो जाता है, सौदामिनी हो जाता है कि नहीं? सैंतालीसवां है, दिए गए विकल्पों में से गोष्ठी का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो गोष्ठी का मतलब होता है सभा होता है दोस्तों, ठीक है। और कलेवर का मतलब होता है अपनी ढांचा, मतलब ऊपरी ढांचा होता है, शरीर होता है। कलेवर का मतलब ऊपरी ढांचा, शरीर हो जाता है, ठीक है। अड़तालीस है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द केसरी का पर्यायवाची है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मृगेंद्र होता है। मृगेंद्र का मतलब मृग का इंद्र, मतलब मृगेंद्र मतलब शार्दुल हो गया, केसी हो गया मतलब सिंह हो गया, व्याघ्र हो गया, बाघ हो गया, ठीक है, ये सब हो जाता है। उनचास है, आगत का विलोम क्या होता है? आगत का अनागत होता है विलोम, ठीक है। उनचास का क्या हो गया? आगत का अनागत। और विगत का मतलब पिछला, तो विगत का आगामी हो जाता है, ठीक है, क्या हो जाता है? आगामी। तथागत बुद्ध हो जाते हैं। स्वागत का क्या हो जाता है? स्वागत का तिरस्कार हो जाता है, ठीक है, क्या हो जाता है? तिरस्कार हो जाता है, ठीक। पचासवां देखते हैं, निम्नलिखित में विलोम की दृष्टि से असत्य बताना है। अशन का अनशन ये सही लिखा हुआ है, उदासीन आसक्त ये भी सही लिखा हुआ है, तम शीतल गलत लिखा हुआ है, क्योंकि महादेवी वर्मा कहती हैं मेरे प्रियतम को आता है तम के पर्दे में आना, मतलब अंधकार के पर्दे में आना, तो तम का मतलब ही होता है अंधकार, तो अंधकार का क्या हो जाता है? प्रकाश हो जाता है, ठीक है। तो शीतल यहाँ पर गलत हो जाएगा। और निंद का श्लाघ्य ये सही लिखा हुआ है, निंद का मतलब निंदा करना और श्लाघ्य का मतलब प्रशंसा करना होता है, ठीक है। इक्यावन है, निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध बताना है? तो विश्लेषण सही लिखा हुआ है, प्रदर्शनी भी सही लिखा हुआ है, निरनुनासिक भी सही लिखा हुआ है, अनधिकार गलत लिखा हुआ है, तो यही इसका आंसर हो जाएगा, अनधिकार होता है, ठीक है। क्या होता है? अनधिकार होता है, ठीक।
फिफ्टी सेकेंड है, नीचे ही एक ही शब्द की वर्तनी चार तरह से लिखी गई है, सही बताना है। अनुग्रहित ये गलत है, अनु गलत लिखा, अनुग्रहित ऐसे ही लिखा जाता है, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा इसको या ध्यान दे लीजिएगा इसको, ठीक है। तिरपन है, आदि से अंत तक तो आद्योपांत होता है, मतलब शुरुआत से लेकर भी तक अंत तक एकदम जो है, ठीक है, ये हो जाएगा आद्योपांत। चौवन है, अवसर के अनुरूप बदल जल, बदल जाने वाला अवसरवादी होता है, ठीक है दोस्तों, ये ध्यान दीजिएगा। पचपनवा है, कौन सा शब्द तत्सम नहीं है, तो तत्सम नहीं है बताना, मेघ तत्सम है, विक्षोभ तत्सम है, लक्ष्यपति तत्सम है, सांकल तत्सम नहीं है दोस्तों। सांकल का क्या होता है, सांकल का श्रृंखला होता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ठीक। 56 है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है बताना है, तो चैत तद्भव है और चैत का होता है चैत्र होता है तद्भव, ठीक है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है। पूछा है कौन सा तत्सम नहीं है, तो चैत तत्सम नहीं है, चैत चैत्र होता तो तत्सम हो जाता है, ठीक है। 57 है, आसक्ति का पर्यायवाची क्या हो जाएगा, तो आसक्ति होता है, हम लोग किसी में आसक्ति रखते हैं तो इसका अनुरक्ति हो जाएगा, ठीक है, पर्यायवाची, ठीक, अनुरक्ति मतलब उसी में हम लगे हुए हैं। 58 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अनाथ का पर्यायवाची नहीं है, तो बेसहारा है, यतीम खाना हम लोग देखते होंगे, है कि नहीं, यतीम खाना मतलब जो अनाथालय होता है वो होता है, यतीम का मतलब अनाथ हो गया, अनाड़ी नहीं है दोस्तों, ठीक है, निराश्रित भी होता है। 59 है, निम्नलिखित में से एक विशेषण शब्द नहीं है। अब विशेषण आ गया, हम लोग वैसे ही करेंगे, क्वेश्चन करेंगे। लजीला, लजीला का मतलब होता है शर्मीला, लजीला व्यक्ति, है कि नहीं, तो व्यक्ति कैसा है, शर्मीला है, लजीला है, तो ये विशेषण है। लाडला पुत्र, है कि नहीं, पुत्र कैसा है, लाडला है, है कि नहीं, तो लाडला भी इसमें विशेषण हो जाएगा। विकल्प नहीं है, जिंदगी में विकल्प नहीं है, तो विकल्प क्या है, विकल्प विशेष्य हो जाएगा, मतलब विशेषण नहीं है तो यही सही हो जाएगा। विकल्प का विशेषण क्या होता है, वैकल्पिक, वैकल्पिक रास्ता, वैकल्पिक रास्ता, वैकल्पिक प्रश्न, है कि नहीं, तो विकल्प इसमें विशेष्य है और पूछा है विशेषण शब्द नहीं है तो यही विशेषण नहीं है। लापता बच्चा, लापता है कि नहीं, बच्चा कैसा, लापता व्यक्ति, ठीक है, व्यक्ति कैसा, लापता, तो ये विशेषण है। सिक्सटीथ है, निम्नलिखित में से शब्दों में से जो शब्द विशेषण नहीं है बताना है। तिरस्कृत व्यक्ति, व्यक्ति कैसा है, तिरस्कृत है, और इसका ये विशेषण नहीं है, ये क्या है, विशेषण है। तिरस्कृत क्या है, विशेषण है, और इसका विशेष क्या होता है, तिरस्कार होता है, ठीक है। पौष्टिक, पौष्टिक आहार, आहार कैसा है, पौष्टिक है, इस ये भी विशेषण है, और इसका विशेष क्या होगा, पुष्ट होगा, पुष्ट, ठीक है। चर्चित व्यक्ति, व्यक्ति कैसा है, चर्चित है, तो इसका विशेष क्या होगा, चर्चा होगा, है कि नहीं। मंगल, बहुत बुरी चीज है, है कि नहीं? तो मंगल क्या हो जाता है? मंगल विशेष हो जाता है, ठीक है। और पहला विशेषण नहीं है तो यही आंसर हो जाएगा, मंगल का विशेषण होता है दोस्तों, मांगलिक होता है। और जिसका भी अगर है मांगलिक, इसका क्या होता है? विशेषण होता है, ठीक। और जिसका भी मांगलिक लोगों से अगर पाला पड़ जाता है वो भी मांगलिक ही हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया मंगल का मांगलिक। इस तरीके से हम लोगों ने 60 क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से फुल डिटेलिंग के साथ चारों ऑप्शन को कवर करते हुए बिना किसी की फर्जी की बात करते हुए हम लोगों ने टू द पॉइंट रहते हुए अपने सिलेबस को कवर किया है दोस्तों। उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आया होगा। सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और किसी भी प्रकार का अगर फीडबैक देना हो, कमी नजर आती हो, तुरंत उसको कमेंट में बॉक्स में लिखिएगा, उस पर तुरंत काम किया जाएगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं सेशन आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।